बैतुल जीले के जलार पुलिस ने बड़ी कारवाई को अंजाम देते हुए एक ऐसे गैंग को पकड़ा है जो यूट्यूब से आइडिया लेकर स्टाम पेपर स्कैन कर नकली नोट बनाते थे आरोपियों के पास से बड़ी मात्रा में नकली नोट बनाने का सामान सब्थ किया गया है बैतुल जीले के जलार में 28 जनवरी की रात जलार के बाजार में 200 का नकली नोट चलाते एक यूबक पकड़ा गया था पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए बारी की से जाच करने पर मुख्या आरोपी महेश रासके से पूच्टाश करने पर विरेंद पिता दुर्गदा स्पांडे टिकारी बैतुल की संलिप्टता जाली नोट बनाने में पाई गया जिसके बाद पुलिस ने विरेंद को उसके निवास से गिरफतार कर लिया मुख्या आरोपी महेश ने बताया कि विरेंद इस काम में मेरा साथ दिता था महेश रासके की घर तलाशी लेने पर दोसों का एक नकली नोट भी बरामत किया गया साथी आरोपी महेश रास के शिफ्रसाथ से पुलिस ने सकती से रिमार्ण में पूछताच की जिसमें बताया किस वयम कंप्यूटर प्रिंटर और स्केनर की सहायते से नकली नोट बनाने के लिए स्टाम पेपर पर स्कैन कर नकली नोट छापने का काम शुड़ू किया था मही धानब रभारी राकेश सरियाम ने बताया कि आरोपी जाली नोटो का काम यूट्यूब में देखकर सिखा था और आरोपी नकली नोट शहपूर पाढ़र और आमला बाजार में चला चुका है इसके बाद आरोपी जाली नोट चलाने के लिए आया था मगर वयापारियों की सूचबूच से आरोपी को जाली पुलिस ने पकड़ लिया वही पुलिस को दूसरे आरोपी को पकड़ने में सफलता मिली है जलार धाना प्रभारी राकेश सरियाम ने बताया कि महेश के घर से CPU और स्कैनर और नोट की छपाई में उपयोग होने वाला सामान और स्टाम की कतरन मिली जिसे जब्त कर लिया गया है और साथी उसे पुलिस ने कोट में पेश किया है लेकिन जब दुकान दर स्काम राओ ऐसी संता हुई यह यह दोसों को नकली दिख रहा है वियर रपोर्ट कबर मद्रिपदेश